हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-11th chemistry में आज का जो टॉपिक है बच्चों, द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम। इलेवेंथ क्लास के chemistry में भी ये टॉपिक है, ट्वेल्थ क्लास में भी है, दोनों के लिए काफी महत्वपूर्ण है। फिलहाल सबसे पहले तो समझेंगे भाई इस नियम का दूसरा नाम क्या है, तो गुल्डबर्ग और वागे। आपके यदि पेपर में आ जाए कि गुल्डबर्ग और वागे का नियम दो, तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे भाई कि इनका नियम कुछ और होगा, ये तो द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम है। ऐसा नहीं है। गुल्डबर्ग और वागे ने सन अठारह सौ सड़सठ में मिलकर इस नियम का प्रतिपादन किए, इसी कारण से इस नियम को गुल्डबर्ग और वागे का नियम भी कहते हैं। भाई गुल्डबर्ग साहब आए और वागे साहब, दोनों जी साथ में मिलकर के अठारह सौ सड़सठ में एक नियम प्रतिपादित कर दिए, जिसे द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम कहते हैं। गुल्डबर्ग और वागे अठारह सौ सड़सठ में इन दोनों ने मिलकर एक नियम दिया जिसे द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम कहते हैं। बच्चों इन्होंने बताया क्या कि निश्चित ताप पर किसी पदार्थ के क्रिया करने की दर, क्रिया करने की दर मतलब कोई भी पदार्थ यदि अभिकारक से उत्पाद में बदल रहा तो क्रिया करने की दर कहलाती है। जैसे आप दूध से दही बना रहे हो तो ये क्रिया करने की दर हो गई। जैसे आप H2O पानी ले लिए, HCl से क्रिया करा लिए, कुछ अलग प्रोडक्ट बन रहा है तो ये अभिक्रिया की दर हो रही है। किसी भी प्रयोगशाला विधि में आप जैसे फास्फीन बना रहे हो, एसिटिलीन बना रहे हो, इनकी प्रयोगशाला विधि में अभिकारक से प्रोडक्ट बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, कार्बन ऑक्सीजन क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, तो अभिक्रिया की दर चल रही है। तो अभिक्रिया करने की दर उसके सक्रिय मात्रा के समानुपाती होता है। सक्रिय मात्रा का मतलब यह हो गया, जैसे मान के चलता हूं एक जगह एक लड़ाई दंगा हो गया, यहां से लोग दस लोग चले, बोले दस लोग चले कि हम लड़ने जा रहे हैं। दस में जब वहां दस के दस पहुंचे, लेकिन वहां पर जब लड़ाई शुरू हुआ तो पांच लोग लड़ाई करे, पांच लोग खड़े हो गए, बोले भैया हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन हम डंडे नहीं खाएंगे, ना तो डंडे मारेंगे। अब ये देखो, मतलब दस में से सक्रिय कितने हुए, तो दस में से पांच ही सक्रिय हुए ना। मतलब अभिकारक कितना भी है, कार्बन और ऑक्सीजन बहुत ज्यादा मात्रा में है, लेकिन उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम बन रहा है, मतलब सभी सक्रिय नहीं कहलाएंगे। द्रव्यमान कितना भी हो इससे लेन देन नहीं, सक्रिय वही जो क्रिया में भाग ले। तो सक्रिय मात्रा के समानुपाती होता है, मतलब क्रिया किस पर डिपेंड करता है, सक्रिय मात्रा पर। यानी कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है, तो कार्बन और ऑक्सीजन की सक्रिय मात्रा कितनी है उस पर निर्भर करेगा कि कितना कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है। तथा किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर क्रियाकारक पदार्थों के सक्रिय मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होता है। मतलब कितना अभिकारक है उसके सक्रिय द्रव्यमान के गुणनफल होता है।
समझ में आया कुछ क्या बोल दिया गया कि बस इतना ही बताए कि भाई प्रोडक्ट जो बन रहा है वो किस पर डिपेंड कर रहा है, रिएक्टेंट पर, पर डिपेंड कर रहा है, अभिकारक पर डिपेंड कर रहा है। अभिकारक पर डिपेंड तो करता है, लेकिन अभिकारक में भी उनके ऊपर जो सक्रिय हैं, जो क्रिया करने के लिए तत्पर हैं, जो क्रिया करने के लिए तैयार हैं, उन पर डिपेंड कर रहा है बच्चा लोग, है ना। यहां पे सक्रिय द्रव्यमान का तात्पर्य यह है कि जितने भी अभिकारक के अणु है उनमें से कौन भैया क्रिया करने योग्य है, समझ रहे हैं ना। जैसे मान लीजिए क्रिकेट टीम हो गई तो भाई कुछ लोग चोटीले तो उन्हें बाहर कर दे, कौन खेलने के योग्य है उनको सेलेक्ट किया जाता है पंद्रह सदस्यीय में, वो सक्रिय कहला जाते हैं, बाकी निष्क्रिय कहलाते हैं। आईपीएल मैच होता है, वहां पर टीम को चुना जाता है, कई सारे रिज्यूम पेश करते हैं, लेकिन सभी खिलाड़ियों को सेलेक्ट नहीं किया जाता है, उनके परफॉर्मेंस के आधार पर सेलेक्ट कर लिए तो सक्रिय मान लिए, बाकी निष्क्रिय जाने दो, तो उस पर डिपेंड करता है बच्चों, ठीक है। इसको आप बेहतर रूप से समझने की कोशिश करेंगे। माना हम सक्रिय द्रव्यमान के लिए, जैसे मान लीजिए सक्रिय मात्रा के लिए उत्क्रमणीय अभिक्रिया की बात कर रहे हैं कि ए और बी अभिकारक है जो कि सी और डी में बदल रहा है, तो इन्होंने क्या कहा, जो अभिक्रिया का जो दर है, जैसे मैं बात करूं रेट, रेट भाई यदि मान लीजिए ए बी से सी और डी में बदल रहा है तो रेट मैं कह लूं भैया रेट वन है ना, ये किस पर डिपेंड करेगा, सक्रिय, जैसे ए की कितनी मात्रा है और बी की कितनी मात्रा है, इस पर डिपेंड करेगा। यदि रिवर्स मार दें, बैकवर्ड जिसे बोलते हैं, जिसे फॉरवर्ड मतलब आगे, एफ आर एफ का मतलब फॉरवर्ड आगे, बैकवर्ड आर बी मतलब उल्टा, वो डिपेंड करेगा सी कितना है और डी कितना है। ये क्यों कहा गया, ये ऐसा क्यों कहा गया, इसलिए कहा गया बच्चों क्योंकि मान के चलते हैं ए और बी ये आपके पास रिएक्टेंट है, अभिक्रिया के फलस्वरूप सी और डी प्रोडक्ट में बदल रहा है। ये उत्क्रमणीय है, रिवर्सिबल है। उत्क्रमणीय मतलब ए और बी जो है सी और डी में बदल रहा है, और जो सी और डी है जो ए और बी में बदल रहा है, मतलब एक दूसरे के व्युत्क्रम है बच्चों, इसलिए ये उत्क्रमणीय है। ए बी जो है सी डी में बदल रहा है, सी डी जो है ए और बी में बदल रहा है, मतलब ए से हम सी बना रहे हैं, सी से ए बना रहे हैं। तो हम दो प्रकार से यहां पर रेट दर ए और बी पर डिपेंड करता है। अच्छा, यहां पर एक चीज और समझो कि भाई साहब यदि मैं कह देता कुछ इस प्रकार से, चलो मैं आपको समझा रहा हूं, आपको समझ में आएगा। ए की मात्रा स्मॉल ए और बी की मात्रा स्मॉल बी है, ये भी उत्क्रमणीय है, ध्यान रखना। सी की मात्रा स्मॉल सी और जो डी बन रहा है उसमें स्मॉल डी, इसकी मात्रा भी है। तब कैसे होगा, तो फिर आप कह दोगे कि सर आर एफ जो फॉरवर्ड की बात करेंगे तो ए और बी तो है ही है, इसके सांद्रता जो भी सांद्रता है ए और बी, इसको घात के रूप में लिखते हैं ए और बी का पावर बच्चों बी। इसी प्रकार बैकवर्ड की बात करते हैं, आर बी की बात करते हैं तो सी का पावर सी और डी का पावर डी, ये चीज होता है। ये आपका फॉरवर्ड था बच्चों और ये बैकवर्ड है। ध्यान रखना, इन चीजों पर आप अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करो। भाई जो रेट है वो सक्रिय मात्रा के समानुपाती है, अर्थात यदि सक्रिय मात्रा स्मॉल ए की मात्रा स्मॉल ए हो सकती है ना, बी की मात्रा स्मॉल बी, जिसको हम घातांक के रूप में व्यक्त करते हैं, घातांक के रूप में दर्शाते हैं। ये चीज आपको मैं समझा रहा हूं, नहीं तो पता चले सर कहां से आगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम बता रहे हैं। तो आपसे यदि कह दिया जाए कि अग्र अभिक्रिया, इसके लिए अग्र अभिक्रिया का वेग, अग्र अभिक्रिया का दर, अभिक्रिया की दर मतलब आर एफ, वो समानुपाती होगा ए और बी के। सही बात है। समानुपाती हटाते हैं तो एक नियतांक लगता है, जिसमें कह दूं आर एफ बराबर यहां पर के एफ दिखेगा, दिखेगा, बिल्कुल चिंता ना करें। कभी कभी कमेंट आया करता कि सर आप जो लिख देते हैं वो समझ में नहीं आया, दिखाई नहीं। अब इसके बाद पश्च, पश्च मतलब अभिकारक से उत्पाद और फिर से वो रिवर्सिबल उत्क्रमणीय है ना, तो पश्च अभिक्रिया की दर, पश्च अभिक्रिया की दर मतलब बैकवर्ड समानुपाती सी पर डिपेंड कर रहा है और डी पर डिपेंड कर रहा है। अब ये बच्चों आर बी जो है वो बराबर हो जाएगा के बी, यहाँ पे सी हो गया और यहाँ पे डी हो गया, ठीक है। उत्क्रमणीय है, जितना अभिकारक उत्पाद में बनेगा उतना ही, अ, उत्पाद अभिकारक में बदल सकता है साम्यावस्था में। तो साम्यावस्था में दोनों का बराबर हो जाएगा। साम्यावस्था, इसको मैं काट देता हूं, साम्यावस्था में, साम्यावस्था में जो अब अग्र अभिक्रिया की दर है वो पश्च अभिक्रिया की दर के बराबर होगा। अग्र अभिक्रिया की दर, अग्र अभिक्रिया की दर बराबर पश्च अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की दर, ठीक है। अग्र अभिक्रिया की दर बराबर पश्च अभिक्रिया की दर। देखो जरा यहां पर भैया अग्र अभिक्रिया कितना है, फॉरवर्ड, और ये बैकवर्ड। अब मैं यहां पे वैल्यू पुट कर दूं, आर एफ का मान कितना है, के एफ, ठीक है, ये मेरा ए हो गया, ये मेरा बी हो गया, ठीक है। इसका मान कितना है, के बी, ये मेरा सी हो गया और ये मेरा डी हो गया, ठीक है। ये लो भैया, अब यहां पर यदि पक्षांतर कर दूं तो के एफ मतलब के बी को ऊपर कर दूं तो के एफ बटे पहले के बी नीचे ही रहने दो, ये गुणा में इधर जाएगा तो भाग में चला जाएगा, सी हो गया, डी हो गया, बटा में हो गया, ए हो गया और ये बी हो गया, ठीक। ये आपका कंप्लीट बच्चों।
ये चीज हमारा कंप्लीट हो गया। यदि आप इसके लिए एक के का भी वैल्यू पुट कर सकते हैं कि इस तरीके से के कंसंट्रेशन, जैसे मान लीजिए के है पूरा, तो इसको भी आप लिख सकते हैं। इतना ही है हमारा द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम जब भी लागू होगा तो इस प्रकार से, यानी जो भी उत्पाद है उसको ऊपर रखेंगे और अभिकारक जो है उसको नीचे रखेंगे। यहाँ तक लिख देंगे तो आपको द्रव्यानुपाती क्रिया के क्वेश्चन में जितना भी नंबर दो तीन नंबर का आएगा वो आपको नंबर मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही बच्चों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।